हेलो गाइस, काफी इंपॉर्टेंट स्टडी एक सामने आई है। आप लोग सभी लोग जानते हैं कि आज की डेट में ग्लोबल वार्मिंग के चलते हम लोग को Climate Change देखने को मिल रहा है, टेम्परेचर लेवल इंक्रीज हो गया, बढ़ गया है टेम्परेचर लेवल। तो ये आप सभी लोग जानते हैं, गर्मी सभी लोग महसूस कर रहे हैं, काफी ज्यादा गर्मी बढ़ गई है पहले के मुकाबले, राइट। वेरियस report में भी टेम्परेचर लेवल राइज से रिलेटेड जो है वो news हम लोग को कई बार देखने को मिल चुकी है। देखिए, एक स्टडी सामने नजर आई है, काफी इंपॉर्टेंट स्टडी है कि ओशियन, जो ये ओशियन गर्म हो रहे हैं तो उसका इंपैक्ट मछलियों पर किस प्रकार से दिखाई दे रहा है, तो इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। लेटेस्ट एक स्टडी सामने आई है, एक report सामने आई है IPCC की, Intergovernmental Panel on Climate Change की। इन्होंने वार्निंग दी है कि Ocean Warming, जो ओशियन जो गर्म हो रहा है वो 21 सेंचुरी, ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में पूरा गर्म होगा और ये तेईस सौ, सन 2300, देखिए अभी क्या चल रहा है, अभी 2021 चल रहा है, तो ऐसे करते करते 2100 से लेकर 2300 इस पीरियड में बताया जा रहा है कि ग्लोबल वार्मिंग कंटिन्यू ही रहेगी। अगर हम लोग इवन कोशिश भी कर लें कार्बन एमिशन को कम करने की बावजूद उसके ये कंटिन्यू रहेगी। मतलब कि ये मान के चलो कि एक बड़ी वार्निंग सामने आई है कि अगर ह्यूमंस जो, क्योंकि ह्यूमंस ने ये पूरी गड़बड़ करके रखी है, इंडस्ट्रियलाइजेशन के बाद हमने ही एनवायरनमेंट में इतना ज्यादा पोल्यूशन रिलीज कर दिया, इतना ज्यादा कार्बन डाइऑक्साइड का एमिशन रिलीज कर दिया है कि टेम्परेचर लेवल आज की डेट में इंक्रीज हो चुका है। तो कहने की अब अगर अभी ह्यूमन अपने पूरे एफर्ट भी क्यों ना लगा ले, उसके बावजूद भी ये चीज तो रहेगी कि ओशियन वार्म होगा ही होगा, टेम्परेचर लेवल इंक्रीज होगा ही होगा। तो काफी हैरान करने वाली ये स्टडी जो है वो सामने आई है, तो इस पर हम लोग बात करेंगे। स्पेशली मेन फोकस रखा गया है स्पीसीज के ऊपर, प्रजातियों के ऊपर, स्पेशली उन प्रजातियों के ऊपर जो समुद्र के नीचे हम लोग को देखने को मिलती है, राइट। तो बताया जा रहा है कि जो भी स्पीसीज है आज की डेट में ये रिकॉर्ड किया जा रहा है कि वो पोलवर्ड की तरफ माइग्रेट कर रही है। पोल्स आप जानती हैं, north pole and south pole, ये धरती है हमारी, ऊपर वाला एरिया और नीचे वाला area, north pole south pole का हमें देखने को मिलता है। ये होता है इक्वेटर, राइट। ये tropic of Cancer, tropic of Capricorn हम लोग को देखने को मिलता है। आपको पता है कि ट्रॉपिकल एरिया जो होता है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन के बीच में, वहीं पर ही हम लोग को गर्मी ज्यादा नजर आती है, है ना। और उसके ऊपर आप जाएंगे तो फिर ठंडी बढ़ती जाएगी। जैसे जैसे नॉर्थ पोल की तरफ जाओगे इक्वेटर से, और जैसे जैसे इक्वेटर से साउथ पोल की तरफ जाओगे ठंडी जो है वो बढ़ने लगेगी, है ना। ये वाली चीज आप सभी लोग जानते हैं, सभी लोग वाकिफ हैं इस चीज से। तो यही हो रहा है कि गर्मी के कारण स्पीसीज जो है वो पोलार एरियाज की तरफ जा रही है, पोल की तरफ मूव कर रही है। तो ये एक चीज रिकॉर्ड की गई। दूसरी चीज ये रिकॉर्ड की गई, एक और चेंजेस देखने को मिले कि समुद्र में रहने वाली जो प्रजातियां हैं वो नीचे जा रही हैं, डीप वाटर्स पर जा रही हैं, राइट, क्योंकि ऊपर वाले एरिया पर गर्मी है, सूर्य के कारण गर्मी जो है वो बढ़ गई, टेम्परेचर लेवल इंक्रीज हो गया, उसके कारण गर्मी बढ़ गई है, राइट। तो टेम्परेचर नीचे जो है, डीप वाटर जो है वो टेम्परेचर कम हम लोग को देखने को मिलता है, ठंडक है थोड़ी सी, तो वो नीचे की तरफ मूव कर रही है तो फिर पोलार एरियाज की तरफ मूव कर गई है। तो ये दो चीजें, दो मूवमेंट जो है वो स्पीसीज के सामने नजर आए हैं।
और एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज, Ocean Warming ऑब्जर्व की गई है 1971 से। तो स्टडी जो है वो इसने बोला कि 1971 से हम लोग ओशियन जो गर्म हो रहा था उसको ऑब्जर्व कर रहे थे, और बताया जा रहा है कि ये अभी तक के ऑब्जर्वेशन से ये पता लगा है कि सन 2100 तक अगर हम लोग टेम्परेचर लेवल को कंट्रोल करने की भी अगर कोशिश करें, लो वार्मिंग सिनेरियो भी अगर देखें, देखिए जैसे कि चलो लेट्स से कि हम 2100 तक अगर कार्बन डाइऑक्साइड के एमिशन को कंट्रोल भी करते हैं, जो कि हमने अभी करना शुरू कर दिया है, तो भी बताया जा रहा है कि इस पीरियड में डबल हो जाएगी, 2100 तक आते आते ग्लोबल वार्मिंग डबल हो जाएगी। बट अगर हमने अगर कम किया तो भी, कम करेंगे तो भी डबल हो जाएगी, बट अगर कम नहीं करेंगे तो, तो 4 गुना ज्यादा हो जाएगी, राइट। तो ये चीज बता रहे हैं 4 से 8 गुना ज्यादा हो जाएगी हाई वार्मिंग सिनेरियो में। तो ये एक चीज जो है वो सामने आई है। और पूरी इसका मेन कारण कौन है? ह्यूमन है, हम ही लोग जो है वो इसके पूरे मेन कारण है, क्योंकि हम ही लोगों ने पॉल्यूशन कर करके एनवायरमेंट को डैमेज कर दिया, राइट। कार्बन डाइऑक्साइड की लेयर जो है वो ऊपर, आपको पता नहीं ये वाला कॉन्सेप्ट कि ये धरती है हमारी, हम लोगों ने क्या पॉल्यूशन किया, इतना पॉल्यूशन किया कि कार्बन डाइऑक्साइड की लेयर जो है वो वहाँ पर बन गई। जैसे ये धरती है, धरती के आप आपको जैसे कि अगर मैं समझाऊं तो ये लेयर, धरती के ये लेयर मान के चलो ब्लू वाली लेयर जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड की बन गई है। अब क्या है, अब सूर्य आता है तो ये सूर्य है, अब सूर्य सनरेज भेजता है, सनरेज अंदर आती है, राइट, धरती पे, धरती से टकरा के वापस सूर्य की तरफ जाती है, बट ये जा नहीं रही है, ये इस पर्टिकुलर परत के कारण ये वापस अंदर ही अंदर जो है वो हम लोग को देखने को मिल रहा है, इंसुलेशन हो रहा है, आपने पढ़ा होगा इस चीज, इस कॉन्सेप्ट के बारे में। तो इससे क्या हो रहा है, बहुत ज्यादा गर्मी जो है वो हो गई है, और इसी गर्मी की वजह से काफी सारी प्रजाति, आप लोग देखते होंगे सुनते होंगे news में कि ये फलाना प्रजाति जो है वो लुप्त हो गई, एक्सटेंड हो गई, खत्म हो गई। कितनी सारी प्रजाति खत्म होती जा रही है, उसकी वजह है टेम्परेचर लेवल का इंक्रीज होना। कुछ report में आपने ये भी सुना होगा कि टाइगर्स की मूवमेंट जो है वो देखी गई कि आज की डेट में टाइगर्स ऊपर की तरफ मूव कर रहे हैं, राइट। काफी सारी प्रजाति ऊपर की तरफ, जैसे कि माउंटेन में रहने वाली प्रजाति है, वो पहले नीचे रहती थी, बट आज की डेट में वो कोशिश कर रही है ऊपर जाए, क्योंकि माउंटेन में भी आप जाते हैं, जैसे आप ऊपर जाओगे वैसे वैसे ठंडी बढ़ती जाएगी, है कि नहीं। हिल स्टेशन पे हम लोग को ठंडी देखने को मिलती है, ठंडक देखने को मिलती है। तो ये चीज हो रही है कि अब गर्मी इतनी ज्यादा बढ़ गई कि प्रजातियों पर इसका असर क्लियरली नजर आ रहा है, क्लियरली देखने को मिल रहा है। हम ही लोग को देख लो, आज की डेट में, आज की डेट में गर्मी में बिना कूलर के बिना एसी के काम ही नहीं हो पा रहा है, बड़ी दिक्कतें होती जा रही है, इतनी बुरी स्थिति हो गई है, राइट। और ये जो वार्मिंग है ये बताया जा रहा है एनॉक्सिक और हाइपोक्सिक दोनों ही कंडीशन क्रिएट करेगी। मतलब कि पानी में एनॉक्सिक का मतलब क्या होता है, पानी में कोई भी ऑक्सीजन डिसॉल्व नहीं, यानी कि पूरी तरह से ऑक्सीजन खत्म, और हाइपोक्सिक मतलब कि कम कॉन्सेंट्रेशन ऑक्सीजन का। तो देखिए वार्मिंग, इसका मतलब साफ-साफ यह है कि टेम्परेचर लेवल इंक्रीज होने से ऑक्सीजन में सीधे-सीधे गिरावट हम लोग को देखने को मिलेगी, साफ मतलब यह है। और बिना ऑक्सीजन के जीवन तो है ही नहीं। आप भी जानते हैं कि समुद्र के नीचे जो स्पीसीज रहती हैं उनको भी जीने के लिए ऑक्सीजन की आवश्यकता होती ही है, ऑक्सीजन के बिना जीवन, अ, मुश्किल है। तो ये देखो कितनी बुरी स्थिति जो है वो आज की डेट में बन गई है, राइट। सो अब बात करें कि मछलियाँ जो हैं वो किस प्रकार से, यानी कि इस वार्मिंग सिनेरियो में किस प्रकार से देखने को मिलेंगे हम लोग को, क्या उनकी एक्टिविटी होने वाली है, ये स्टडी का मेन फोकस है। तो ग्लोबल वार्मिंग के कारण या फिर ओशियन जो वार्म हो गए उसके कारण हम लोग को स्ट्रेस देखने को मिल रहा है।
बीमारियां बढ़ जाएंगी। बताया जा रहा है मछलियों में स्ट्रेस होगा। और आपको एक चीज और मैं बता दूं कि समुद्र में जो स्पीसीज जो रहती है ना, जैसे कि जैसे एक स्पीसीज रहती है जमीन पे, एक स्पीसीज रहती है पानी में, समुद्र में, लेट से, ठीक है। तो जमीन में रहने वाली स्पीसीज फिर भी टेम्परेचर लेवल जैसे ही चेंज होता है या उनके लिए जैसे ही टाइम, अ, वेदर या क्लाइमेट जैसे ही चेंज होता है तो वो तुरंत अडॉप्ट कर लेती है। तो, तो जमीन में रहने वाली जो प्रजातियां होती हैं वो आसानी से चीजों को अडॉप्ट कर लेती है, आसानी से चेंजेस को अडॉप्ट कर लेती है। बट पानी के नीचे रहने वाली प्रजातियां जो है वो आसानी से चेंजेस को अडॉप्ट नहीं कर पाती। इसका मैं आपको साफ एग्जांपल देता हूं। आपके घर में या आपके दोस्त के घर में, किसी के घर, घर में अगर एक्वेरियम होगा, मछली पालते होंगे, वो एक्वेरियम होगा, राइट, वो होता है ना एक्वेरियम जिसमें रंग बिरंगी मछलियां रहती हैं। तो अगर आपके घर में होगा या आपके किसी फ्रेंड के घर में होगा, तो आपके घर में होगा तो आप तुरंत डायरेक्टली रिलेट कर जाओगे। और अगर आपके फ्रेंड के घर में होगा तो एक बार पूछ लेना। कई बार ऐसा होता है कि मछली का पानी चेंज जैसे जब किया जाता है ना तो मछलियां मर जाती हैं। सिर्फ पानी चेंज करने में मछलियां मर जाती हैं। तो आप सोचो कि यहाँ पे तो वही तो चेंजेस हो रहा है, टेम्परेचर लेवल इंक्रीज हो रहा है, उनके लिए ऑक्सीजन डिसॉल्व हो जा रहा है। आप देखिएगा मछलियों को, जो लोग फिश एक्वेरियम में मछलियों को रखते हैं, कई बार वो टेम्परेचर लेवल रखते हैं टेम्परेचर मेंटेन करने के लिए। वो एक आता है ना, एक मशीन आती है टेम्परेचर को मेंटेन करने वाली, वो सब चीजें व्यवस्था करके रखते हैं। क्यों रखते हैं? क्योंकि उसको चेंजेस बर्दाश्त नहीं है। मछली जैसे ही पानी में हल्का सा मछली छोड़ो, कोई भी समुद्र में रहने वाला कोई भी प्रजाति उसको मतलब जैसे ही चेंज होगा वो मर जाएगी। वो बहुत मतलब थोड़ा भी चेंज हुआ तो वो मर जाएंगे। तो आप सोचिए कितना खतरनाक स्थिति जो है समुद्र के नीचे जीवन की है। अब आप बोलोगे सर हम समुद्र के जीवन के बारे में इतना क्यों जानने की कोशिश कर रहे हैं? आप मेरी बात समझिए, ये पूरा जो सिस्टम चलता है ना वो फूड साइकिल के ऊपर बेस्ड है। अगर इस धरती पर किसी भी एक प्रजाति को कुछ होता है तो उसका इंपैक्ट डायरेक्टली सभी के ऊपर पड़ता है। वो बोलो कैसे? तो फूड साइकिल के बारे में आपको पता होगा, एक छोटी मछली है उसको बड़ी मछली खाती है, राइट। बड़ी मछली को जैसे लेट से ह्यूमन खा लेता है, राइट। तो ये इस प्रकार से आप ये चीज समझ, समझो, रिलेट करो चीजों को। अब जब छोटी मछली गायब हो जाएगी तो बड़ी मछली को खाना नहीं मिलेगा, राइट। वो क्या करेगी? वो भी मर जाएगी बिना खाने के। अब इस मछली के ऊपर ह्यूमन डिपेंडेंट है तो वो भी मर जाएंगे। बात समझ रहे हो? रिलेट करो चीजों को। एक भी प्रजाति को अगर इंपैक्ट होता है तो उससे जुड़ी जितनी भी प्रजाति और ऑलमोस्ट सभी की सभी इंटर रिलेटेड है पूरे इस पर्टिकुलर सिस्टम के अंदर, इस पूरी धरती के अंदर। तो इसलिए ऐसे ये देखिए, अब ये जो report जो बना रही है, कौन बना रही है? Intergovernmental Panel on Climate Change, इतनी बड़ी अथॉरिटी हम लोग को देखने को मिल रही है, जो report जो है वो क्रिएट कर रही है, तो वो इसीलिए कर रही है। द रीजन बीइंग is कि इसका असर सीधे सीधे ह्यूमंस के ऊपर भी पड़ेगा, पूरे के पूरे, अ, अ, प्लैनेट के ऊपर पड़ेगा, राइट। तो ये वाली चीज यहाँ पर बताई जा रही है। वाइप आउट यानी कि खत्म हो जाएंगी ये सब पूरी मछलियां, टेम्परेचर लेवल इंक्रीज होगा तो, राइट। तो ये चीज हमें देखने को मिल रही है। और ऐसी मछलियां जिन्हें कॉमन तौर पर खाया जाता है।
और फ्यूचर में Ocean Warming के कारण हमें देखने को मिलेगा कि एसिडिफिकेशन होगा, एसिडिफिकेशन, एसिडिफिकेशन बढ़ जाएगा। और आपको पता है एसिडिफिकेशन के कारण होता क्या है? एसिडिफिकेशन के कारण जो है वो मछलियां तुरंत मरती हैं, तुरंत डायरेक्ट किलिंग उनकी हम लोग को देखने को मिलती है एसिडिफिकेशन के कारण। तो ये भी स्टडी ने ये सब चीजें भी नोट डाउन करी और इसके कारण कई सारे जो कमर्शियल हब्स है, फिशिंग हब्स, वो पूरे के पूरे खत्म हो जाएंगे, राइट। जैसे कि आज की डेट में लोग बाग ह्यूमंस जो है वो फिशिंग के ऊपर डिपेंडेंट है, उनका लाइवलीहुड, उनका जीवन फिशिंग के ऊपर चलता है, खत्म हो जाएगा। ये क्लियरली report बता रही है, राइट। काफी सारी स्पीसीज जो है वो माइग्रेट कर गई है पोल की तरफ या फिर पानी के नीचे डीप वाटर में माइग्रेट कर गई है, राइट। और स्टडी एक पब्लिश हुई थी अप्रैल में, उसने बताया था कि total number of open water species जो ट्रॉपिकल मरीन जोन में है वो लगभग, अ, बताया जा रहा है कि 2010 से अगर देखा जाए, 2010 के इन्होंने, अ, डेटा को जो है वो, वो किया, चेक किया, तो पाया गया कि इसके पिछले 40 सालों में करीब आधी स्पीसीज ऑलमोस्ट यानी कि 50% स्पीसीज वहां से खत्म हो गई, उस क्षेत्र से खत्म हो गई, ट्रॉपिकल एरिया से खत्म हो गई। तो आप सोचिए कि 2010 तक ही 50% स्पीसीज खत्म हो गई, तो अभी तो चल रहा है 2021 और आने वाले समय में बता रहे हैं कि 2100 तक बहुत स्थिति जो है वो खराब हो जाएगी, राइट। एक नई रिसर्च जो है वो पब्लिश हुई है, राइट, और जिसमें बताया कि कुछ-कुछ मछलियां होती हैं जैसे कि सरडाइंस, पिल्चर्ड्स, हेरिंग्स, ऐसी जो मछलियां होती हैं, जैसे सरडाइन की बात करें तो ये सरडाइन इस प्रकार की मछली हम लोग को देखने को मिलती है, मछली की प्रजाति हम लोग को देखने को मिलती है। अ, पिचलट भी इसी प्रकार के ये कॉमन नेम्स है, छोटी-छोटी मछली हम लोग को ये देखने को मिलती है, राइट, सरडाइंस। और वैसे ये हेरिंग्स, ये इस प्रकार की मछली हम लोग को देखने को मिलती है। तो ये जो मछली है बताया जा रहा है कि इनका साइज कम हो जाएगा। तो point number 1 to be noted, मछलियां मरेंगी तो मरेंगी बट इनमें बॉडीज में भी इनके चेंजेस आना शुरू हो जाएगा, इनका साइज जो है वो कम हो जाएगा, राइट। और ये कोशिश करेंगे अगर बेटर एनवायरनमेंट में जाने की तो भी नहीं जा पाएंगी कम, छोटे साइज होने के कारण, राइट। एक प्रोफेसर है चेरिस वेंदती, जो कि एक बायोलॉजिस्ट है, इन्होंने बोला है कि जैसे जैसे सी टेम्परेचर राइज होगा तेजी से आज की डेट में जो कि हो रहा है, तो मछलियां जो है वो बहुत ही जल्दी सर्वाइव नहीं कर पाएंगी, इस एनवायरनमेंट में स्ट्रगल नहीं कर पाएंगी, सर्वाइव नहीं कर पाएंगी, बहुत ही जल्दी लुप्त होना शुरू हो जाएंगी मछलियां, राइट। और सीरियस इंप्लीकेशन सभी की सभी मछलियों को पड़ेगा और हमारी फूड सिक्योरिटी के ऊपर भी पड़ेगा। तो इसलिए मैंने पहले ही आप लोग को फूड साइकिल के बारे में समझा दिया, क्योंकि काफी सारी स्पीसीज जो है वो हम लोग खाते हैं, राइट, ह्यूमंस खाता है, मतलब काफी सारी स्पीसीज हमें देखने को मिलते हैं, राइट। तो ये सब चीजें तो बताया जा रहा है कि आने वाले समय में बहुत बुरी स्थिति जो है वो होने वाली है। काफी सारी मछलियां जो है उनका साइज जो है वो कम हो जाएगा, राइट। इवन ये भी बताया गया है कि जो बे, बेबी शार्क्स वगैरह होती है ना, शार्क मछली जो हम लोग को देखने को मिलती है, शार्क मछली, राइट, जो शार्क मछली ऐसी कुछ जो है वो दिखाई देती है कुछ इस टाइप की। अब मेरी ड्राइंग जो है वो खराब है बट आप समझ गए होंगे शार्क मछली के बारे में, ऐसा करके नहीं दिखता उसके ऊपर बढ़िया सा, ये इस टाइप का कुछ, ऐसा करके कुछ, ये ऐसा, ये वाली चीज उसकी फेमस है। तो ये मछली जो है बताया जा रहा है कि बहुत छोटी पैदा होना शुरू हो जाएँगी तो बड़ी दिक्कतें आ जाएँगी, राइट। देखो आप दो चीजें इसमें देखो, एक्सपेरिमेंट में क्या चीज पाई गई, इन्होंने एक एक्सपेरिमेंट भी किया था। इन्होंने ये देखा कि कुछ मछलियों को ठंडे पानी में रखा, तो ठंडे पानी में रखने वाली मछलियाँ जो थी वो उनका साइज भी बढ़ा और उनकी एज भी बढ़ी, एज भी बढ़ी और साइज भी बढ़ गया, राइट। गर्म पानी में रखी गई जो मछलियाँ थी उनकी, उनका साइज भी छोटा हुआ और उनकी एज भी कम थी। तो देखिए पानी कितना वो करता है। एक टीम ने इसी प्रकार से रिसर्च करी, कुछ मछलियों को 27 डिग्री में रख दिया, कुछ मछलियों को 29 डिग्री में रख दिया, कुछ को 31 डिग्री में रख दिया। ये पाया गया कि जो मछली ठंडे पानी में थी वो बहुत बढ़िया थी, उनका फिजिकल, बायोलॉजिकल हर तरीके से मस्त थी वो, और जो गर्म पानी में थी उनका सत्यानाश हो गया, राइट। तो ये देखो स्टडी इन्होंने एक्सपेरिमेंट करके ये वाली बात समझाई, राइट। और स्ट्रगल है सर्वाइवल के लिए, स्टडी के थ्रू पता लगा कि उनका मेटाबॉलिक रेट जो है वो भी काफी कम हम लोग को देखने को मिल रहा है, जिसके कारण से वो सर्वाइव करना उनके लिए काफी ज्यादा मुश्किल हो जाएगा। ऑक्सीजन की समस्या, बहुत सारी समस्या उनके अंदर डेवलप हो जाएँगी, स्पेशली बड़ी-बड़ी मछलियों में। तो सवाल ये उठता है कि अब कौन सी मछली बचेगी इस Climate Change में। तो एक चीज ये बताई गई है जिसको आप थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा कि three spine stickleback fish, ये देखो three spine stickleback fish है, इस प्रकार की कुछ ये दिखाई देती है। ये बोला जा रहा है कि ये वाली मछली जो है वो ज्यादातर हम लोग को इनलैंड या कोस्टल वाटर्स पर देखने को मिलती है, यानी कि समुद्र का जो होता है ना कोस्ट वगैरह जो होता है, बीचेस वगैरह होते हैं जहां पर हम लोग जाते हैं, एंजॉय वगैरह करते हैं, तो वहां पर ये कुछ मछलियां जो है वो इस प्रकार से दिखाई देंगी, मतलब यहाँ पर रहती हैं वो मछलियां। और या फिर हमारे इनलैंड मतलब कि हमारी जैसे कि कुछ नदियां वगैरह, रिवर्स वगैरह हमारी जो देखने को मिलती है, तो वहां पर ये पाई जाएँगी, राइट। ये वाली मछलियां अक्सर हमें जो देखने को मिलती है थ्री स्पाइन स्टिकल बैक, तो बोल रहे हैं कि बस वही बच, बच सकती है अगर बच पाए तो, राइट। और अभी के लिए तो ये बताया जा रहा है क्योंकि ये अडॉप्ट कर सकती है रैपिड चेंजेस को, बट फिर भी एक चीज हमेशा ध्यान में रखिएगा, पानी के नीचे रहने वाली जो प्रजातियाँ होती हैं वो एकदम से चेंजेस को अडॉप्ट नहीं कर पाती हैं, राइट। और बताया जा रहा है कि मॉडर्न वर्जन जो है वो डार्विन आइडिया ऑफ एवोल्यूशन का, आपको पता है डार्विन थ्योरी के बारे में आपको पता होगा, आपने पढ़ा होगा एनसीईआरटी में डार्विन थ्योरी बचपन में पढ़ा होगा बुक्स वगैरह में। डार्विन थ्योरी इवोल्यूशन की होती है, राइट, कि जो वीकेस्ट जो होता है वो मर जाता है, वीकेस्ट जो है वो खत्म हो गई, मर गई, तो वहाँ पर ये वाली चीज बताई जा रही है। तो डार्विन थ्योरी का एक नया मॉडर्न वर्जन ये हम लोग को देखने को मिल रहा है कि जो वीकेस्ट है वो निपट जाएगा, मतलब कि जो वार्म वाटर को या फिर जो टेम्परेचर लेवल या Climate Change को अडॉप्ट नहीं कर पाएगा वो खत्म हो जाएगा। तो ये नया वर्जन हम लोग को डार्विन थ्योरी का या आइडिया ऑफ एवोल्यूशन का देखने को मिल रहा है। अब क्या होगा कि अब धीरे-धीरे करके एवोल्यूशन भी होगा। अब डार्विन ये भी बोलता है कि अब, अब जो, जो क्लाइमेट के अकॉर्डिंग अपने आप को अडॉप्ट कर लेगा, तो जो भी लोग क्लाइमेट के अकॉर्डिंग अपने आप को अडॉप्ट करते हैं धीरे धीरे करके उनकी बॉडी में चेंजेस आता है। जैसे कि ह्यूमन पहले क्या हुआ करता था, बंदर हुआ करता था, एप हुआ करता था, फिर धीरे धीरे करके उसकी बॉडी में चेंजेस आए कि नहीं आए, वो क्या क्लाइमेट के अकॉर्डिंग चेंजेस आए। आप देखिए जो नॉर्थ एरियाज में जो लोग रहते हैं, ठंडी एरिया में लोग जो रहते हैं वो हट्टे कट्टे आपको थोड़े से दिखाई देंगे, लंबे चौड़े दिखाई देंगे एज कंपेयर टू दूसरे एरियाज के मुकाबले। क्यों होता है ऐसा चेंज? क्योंकि वो क्लाइमेट के अकॉर्डिंग चेंज हो जाता है। कई बार आप देखिएगा जो लोग पहाड़ पे ऊपर साइड रहते हैं और कोई नीचे, जैसे साउथ की तरफ, इंडिया की अगर हम लोग बात करें तो इंडिया में साउथ में रहने वाले जो लोग हैं अगर वो नॉर्थ की तरफ अगर चले जाएँ, राइट, तो एकदम थोड़ी देर में उनको ठंडी लगना शुरू हो जाएगी। और वहीं अगर जो पहाड़ में जो हिली एरियाज में, उत्तराखंड वगैरह, हिमाचल प्रदेश, ऐसे एरियाज में जो लोग रहते हैं वो अगर साउथ की तरफ आ जाए तो उनकी हालत खराब हो जाएगी पसीने के मारे, है ना। तो वो क्यों होता है? क्योंकि ह्यूमन अपने क्लाइमेट के अकॉर्डिंग अपनी बॉडी को, अपने सिस्टम को जो है वो बना लेता है, एडजस्ट कर लेता है। तो यहाँ पर इन्होंने यही बोला कि अब क्या होगा कि स्पीसीज जो है वो स्पीसीज में धीरे धीरे करके इवोल्यूशन आएगा, चेंजेस आएंगे। और ये भी कह रहे हैं कि जो भी स्पीसीज इस प्रकार के Climate Change को अडॉप्ट कर लेगी उसमें बहुत सारे चेंजेस देखने को मिलेंगे। प्लस एक और चीज बताई गई है कि जिन स्पीसीज में रिप्रोडक्शन बहुत ज्यादा है, यानी कि जो ज्यादा रिप्रोडक्शन करती है तो वो बहुत बढ़िया तरीके से सर्वाइव कर सकेंगी, क्योंकि और वो अपने बच्चों को और ज्यादा जन्म देंगी और ज्यादा बच्चे जो होंगे उसके उनके चांसेस सर्वाइवल के ज्यादा होंगे। अब उसमें से जो अनफिट होगा वो मर जाएगा, जो फिट होगा वो आगे की लड़ाई जो है, रेस जो है वो लड़ेगा और धीरे धीरे करके क्लाइमेट के चेंजेस को अडॉप्ट करेगा, राइट। तो ये चीज हम लोग को इस प्रकार की देखने को मिल रही है। तो ये भी कहा जाता है कि ये फाइंडिंग इसलिए भी इंपॉर्टेंट है, पहले तो ये देखना पड़ेगा कि स्पीसीज जो है वो धीरे धीरे करके, जैसे कि किस प्रकार से स्पीसीज जो है उनका इवोल्यूशन हुआ, किस प्रकार से प्रजातियों का इवोल्यूशन हुआ और कौन सी फैमिली की प्रजाति जो है वो किस तरीके से इवॉल्व हुई, तो उस तरीके को देखकर रिवर्स ऑर्डर में जाकर यह पता लगाया जा सकता है कि कौन सी स्पीसीज एनवायरनमेंट को जल्दी अडॉप्ट करके सर्वाइव कर सकेंगी। तो ये है गाइस पूरा ओवरऑल टॉपिक। होपफुली आपको बहुत अच्छा लगा होगा वाला टॉपिक, काफी इंपॉर्टेंट स्टडी थी ये, जिसके बारे में एक अच्छी जानकारी आप लोग को होनी चाहिए। तो चलिए इसी के साथ मैं अब साइन ऑफ करता हूं, मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में। और अच्छा लगा ये लेक्चर तो लाइक का बटन जरूर हिट कीजिएगा, नया है चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पे जरूर हिट कीजिएगा और शेयर जरूर कीजिएगा इस आर्टिकल को। चलो ऑल the very best, जय हिंद।